हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का GS crux में। आज के इस वीडियो में हम देखेंगे बायोटिक interaction के बारे में, यानी कि दो स्पीसीज हैं उन वो जो है इंटरैक्ट करती हैं तो उसमें किसको लाभ होता है, किसको हानि होता है, इसमें प्रॉफिट लॉस या फिर कुछ होता है या नहीं होता है, एक जो है कैसा रिलेशन होता है इनका इन्वायरमेंट में, इससे क्वेश्चन पूछ लेते हैं लोग। तो बायोटिक interaction जो है इसमें हम देखें तो कुछ म्यूचुअलिज्म होता है, एक कमेंसलिज्म होता है, कंपटीशन होता है, प्रीडेशन होता है, पैरासिटिज्म होता है, एमेंसलिज्म होता है और न्यूट्रलिज्म होता है। तो इसको बारी बारी से देखें तो म्यूचुअलिज्म जो होता है इसमें दोनों स्पीसीज को जो है लाभ होता है, बेनिफिट होता है दोनों को। जैसे तितली और फूल, तितली को जो है फूल पे बैठने पे इनको जो है उसके जूस ये एक्सट्रैक्ट कर लेते हैं जो भी नेक्टर से इनको मिलता है, और फूल का जो है पॉलिनेशन हो जाता है। तो इस तरह से दोनों का जो है फ़ायदा हो जाता है और म्यूचुअलिज्म में जो है ये दोनों बेनिफिट में होते हैं। कमेंसलिज्म में देखें तो एक जो है ये फ़ायदे में होता है और दूसरा जो है घाटे में हो जाता है। कमेंसलिज्म तो एक फ़ायदे में होता है और दूसरा घाटे में रहता है, ये कमेंसलिज्म कहता है। कंपटीशन जो होता है इसमें दोनों को घाटा होता है भाई, कंपटीशन जो होता है यहाँ पे दोनों को लॉस होता है। प्रीडेशन में देखें तो एक स्पीसीज जो है दूसरे को मार देता है, तो जो भी स्पीसीज देखते हैं हम लोग कि उसमें एक स्पीसीज दूसरे को मार देता है तो वो प्रीडेशन कहलाता है। पैरासिटिज्म क्या होता है कि होस्ट जो है वो हार्म हो जाता है गेस्ट द्वारा, जो होस्ट के ऊपर जैसे पैरासाइट्स किसी चीज़ पे लग जाती है तो उसको ख़राब कर देती हैं, वैसे ही पैरासिटिज्म जो है ये जो है नुकसान पहुंचाता है। एमेंसलिज्म में क्या होता है कि एक स्पीसीज जो है हार्म्ड होती है और अदर जो है इफेक्ट नहीं होती है, यानी कि उससे कोई इफेक्ट नहीं होता है और दूसरा स्पीसीज जो है वो हार्म हो जाता है। जैसे कि इक्विलेप्टस की जो जड़ों से जो है केमिकल निकलता है जिसके कारण उसके आसपास जो है कोई छोटे प्लांट्स उग नहीं पाते हैं, तो वो एमेंसलिज्म का एग्जाम्पल हो सकता है। न्यूट्रलिज्म में जो है किसी को फ़ायदा ना किसी को गेन, किसी को फ़ायदा ना किसी को लॉस हो रहा है यहाँ पे, वो न्यूट्रलिज्म कहलाता है। तो यहाँ पे जो है हम देख रहे हैं कि mutualism, commensalism, competition, predation, parasitism, amensalism, neutralism, इसमें जो है हमें किसी न किसी से एक क्वेश्चन पूछ देता है। तो ये प्लस माइनस में भी जो है पढ़ाते वक्त लोग पढ़ाते हैं। जैसे म्यूचुअलिज्म में जो है दोनों स्पीसीज को फ़ायदा हो रहा है तो इसको प्लस प्लस दिखा देंगे, कमेंसलिज्म में एक को फ़ायदा हो रहा है और दूसरे को घाटा हो रहा है तो प्लस और माइनस से दिखा देंगे। कंपटीशन में देख रहे हैं कि दोनों को घाटा हो रहा है तो माइनस माइनस से दिखा देंगे। प्रीडेशन का मतलब कि एक दूसरे को मार देते हैं तो इसमें जो है दूसरे का फायदा होता है प्लस और माइनस ही रख देते हैं। फिर एक पैरासिटिज्म होता है जिसमें जो है होस्ट हार्म हो जाता है और गेस्ट गेस्ट को, को जो है कोई इफेक्ट नहीं पड़ता है तो प्लस और जीरो हो जाता है पैरासिटिज्म में। एमेंसलिज्म में जो है यहाँ वन स्पीसीज जो है ये हार्म्ड होता है और दूसरा जो होता है वो इफेक्टेड नहीं होता है, तो वही हो जाएगा कि एक जो है माइनस में चला जाएगा, एक जीरो में होगा। न्यूट्रलिज्म का मतलब कि जो है दोनों जो है जीरो जीरो हो जाएंगे। तो इस तरह से एक रिलेशन इन्होंने बना रखा है बायोटिक interaction में। यदि कुछ नहीं समझ में आ रहा हो इसमें तो आप जो है कमेंट सेक्शन में मुझे वहाँ कमेंट कर देंगे और जो है मैं इसको और ज़्यादा ठीक तरीके से एक्सप्लेन कर दूंगा। या फिर किसी और टॉपिक पे यदि वीडियो चाहिए आपको तो आप जो है कमेंट सेक्शन में हमें लिखें, हम जो है उस पर वीडियो बना देंगे। Okay, thank you.